नमस्कार, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे छत्तीसगढ़ शिक्षक पात्रता परीक्षा CGTET दो हज़ार बाईस में पूछे गए सामाजिक अध्ययन के प्रश्नों के बारे में। सम्राट अशोक ने पहली धर्म यात्रा निम्नलिखित स्थान पर की थी। ऑप्शन है बोधगया, सारनाथ, पावापुरी या लुम्बिनी। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए बोधगया। सम्राट अशोक ने अपने शासनकाल के दसवें वर्ष में पहली धर्म यात्रा बोधगया स्थान पर की थी। अगला प्रश्न है, अकबर ने अपने शासन के चौबीसवें वर्ष पैमाइश पर आधारित नई राजस्व व्यवस्था प्रारंभ की थी, उसका नाम था। ऑप्शन है इलाही व्यवस्था, इक्ता व्यवस्था, मुक्ताई व्यवस्था या दहसाला। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी दहसाला। अकबर ने अपने शासन के चौबीसवें वर्ष पैमाइश पर आधारित नई राजस्व व्यवस्था प्रारंभ की थी, उसका नाम था दहसाला। निम्नलिखित किस संत को गौरांग महाप्रभु कहा जाता था? ऑप्शन है तुकाराम, तुलसीदास, चैतन्य या वल्लभाचार्य। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी चैतन्य। चैतन्य महाप्रभु को गौरांग महाप्रभु भी कहा जाता था। अगला प्रश्न है, मुसलमान प्रजा का इस्लाम नियम के अनुसार सदाचार का निरीक्षण करने वाला मुगल अधिकारी था। ऑप्शन है काजी उल कुजात, उलेमा, मुहतासिब या दीवान ए शहादत। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी मुहतासिब। मुसलमान प्रजा का इस्लाम नियम के अनुसार सदाचार का निरीक्षण करने वाला मुगल अधिकारी था मुहतासिब। सूफी संत शेख अहमद सरहिंदी किस सूफी संप्रदाय के थे? ऑप्शन है नक्शबंदी, कादिरी, चिश्ती या अहमदिया। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए नक्शबंदी। सूफी संत शेख अहमद सरहिंदी नक्शबंदी सूफी संप्रदाय के थे। अगला प्रश्न है, किस मराठा पेशवा ने अंग्रेजों के साथ बासिन की संधि अठारह सौ दो में की थी? ऑप्शन है रघुनाथ राव, बाजीराव द्वितीय, माधवराव द्वितीय या बालाजी। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी बाजीराव द्वितीय। बेसिन की संधि अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी और मराठा संघ के पेशवा बाजीराव द्वितीय के बीच इकतीस दिसंबर अठारह सौ दो को पूना की लड़ाई के बाद हस्ताक्षर किए गए थे। अगला प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन के विप्लव को इंग्लैंड के किस नेता ने सुनियोजित एवं सुसंगठित प्रयत्नों का परिणाम बतलाते हुए एक राष्ट्रीय विद्रोह कहा था? ऑप्शन है डिजरायली, ग्लेडस्टोन, लॉयड जॉर्ज या रॉबर्ट पील। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए डिजरायली ने।
सुप्रीम कोर्ट ने कार्यस्थल में महिलाओं के छेड़छाड़ को मौलिक अधिकारों का हनन का अपराध मानने वाला विशाखा दिशा निर्देश कब जारी किया गया? ऑप्शन है उन्नीस सौ अंठानवे, उन्नीस सौ संतानवे, दो हज़ार एक या दो हज़ार तीन को। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी उन्नीस सौ संतानवे को। अठारह सौ सत्तावन के विप्लव के पश्चात ईस्ट इंडिया कंपनी की सत्ता समाप्त कर क्राउन की सत्ता की स्थापना की घोषणा कब की गई थी? ऑप्शन है अप्रैल अठारह सौ अंठावन को, जून अठारह सौ अंठावन को, नवंबर अठारह सौ सत्तावन को या अगस्त अठारह सौ अंठावन को। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी अगस्त अठारह सौ अंठावन को। अठारह सौ सत्तावन के विप्लव के पश्चात ईस्ट इंडिया कंपनी की सत्ता समाप्त कर क्राउन की सत्ता की स्थापना की घोषणा अगस्त अठारह सौ अंठावन को की गई थी। अगला प्रश्न है, ब्रिटिश कालीन भारत में जाति व्यवस्था को प्रभावित करने वाले कारकों में निम्नलिखित कारक नहीं था। ऑप्शन है औद्योगिकरण, पाश्चात्य सभ्यता, जाति पंचायत या अंग्रेजी शिक्षा। तो ब्रिटिश कालीन भारत में जाति व्यवस्था को प्रभावित करने वाला कारकों में नहीं था, वह है ऑप्शन सी जाति पंचायत। बाकी तीनों ही औद्योगिकरण, पाश्चात्य सभ्यता और अंग्रेजी शिक्षा, ये तीनों ही कारक ब्रिटिश कालीन भारत में जाति व्यवस्था को प्रभावित करने वाले कारक में सम्मिलित था। अगला प्रश्न है, कौटिल्य के अर्थशास्त्र के अनुसार क्षेत्रक किसे कहा जाता था? ऑप्शन है सैनिक, भूस्वामी, सीमा रक्षक या पुरोहित को। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी भूस्वामी को। कौटिल्य के अर्थशास्त्र के अनुसार क्षेत्रक भूस्वामी को कहा जाता था। निम्नलिखित अधीनस्थ राजपूत राज्य का अकबर के साथ कोई वैवाहिक संबंध नहीं था। ऑप्शन है जैसलमेर, बीकानेर, बांसवाड़ा या आमेर। तो दिए गए ऑप्शन में राजपूत राज्य का अकबर के साथ कोई वैवाहिक संबंध नहीं था। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी बांसवाड़ा। वैदिक साहित्य के अनुसार विद्यार्थी जीवन समाप्त होने पर कौन सा संस्कार होता था? ऑप्शन है चार प्रतिज्ञा, उपनयन, जातकर्म या समावर्तन। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी समावर्तन। वैदिक साहित्य के अनुसार विद्यार्थी जीवन समाप्त होने पर समावर्तन संस्कार होता था। हिंदू धर्म में सोलह संस्कारों का उल्लेख किया गया है। गर्भाधान, पुंसवन, सीमांतोन्नयन, जातकर्म, नामकरण, निष्क्रमण, अन्नप्राशन, चूड़ाकर्म, विद्यारंभ, भूत संस्कार, कर्णवेद, यज्ञोपवीत, वेदारंभ, केशांत, समावर्तन, विवाह और अंत्येष्टि। इस तरह से जो क्वेश्चन में लिखा है वैदिक साहित्य के अनुसार विद्यार्थी जीवन समाप्त होने पर कौन सा संस्कार होता था, तो इसका सही आंसर है समावर्तन। अगला प्रश्न है, सूफी धर्म में ईश्वर से एकात्म प्राप्त करने के साधनों में एक है समा। इसका अर्थ होता है, ऑप्शन है उपवास, संकीर्तन, ध्यान, भेदभाव रहित। तो प्रश्न में पूछा है सूफी धर्म में ईश्वर से एकात्म प्राप्त करने के साधनों में एक है समा। तो समा का अर्थ होता है ऑप्शन बी संकीर्तन। आधुनिक भारत में नगरीकरण प्रक्रिया के विकास में निम्नलिखित कारण नहीं माना जाता है। ऑप्शन है सांस्कृतिक परंपरा, व्यापारिक केंद्र, संचार माध्यमों का विकास या कृषि में नवीन प्रयोग। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए सांस्कृतिक परंपरा। निम्नलिखित स्थान में प्राप्त संस्कृति हड़प्पा युगोत्तर संस्कृति है। ऑप्शन है बेलन घाटी संस्कृति, क्वेटा घाटी संस्कृति, झुकर संस्कृति या सोतका कोट संस्कृति। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी झुकर संस्कृति। झुकर संस्कृति प्राप्त संस्कृति जो हड़प्पा युगोत्तर संस्कृति है। निम्नलिखित में से किस राजा ने दक्षिण पूर्वी एशिया के मलाया में भारतीय साम्राज्य की स्थापना की थी? ऑप्शन है समुद्रगुप्त, शैलेंद्र, कनिष्क या महेंद्र ने। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी शैलेंद्र ने। शैलेंद्र राजा ने दक्षिण पूर्वी एशिया के मलाया में भारतीय साम्राज्य की स्थापना की थी। ऋग्वेद में दस राजाओं के संघ के साथ युद्ध करने वाले किस राजा का नाम आता है? ऑप्शन है इंद्र, सुदास, भरत या वैश्वा। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी सुदास। ऋग्वेद में दस राजाओं के संघ के साथ युद्ध करने वाले राजा का नाम आता है, उसका नाम है सुदास। पंचतंत्र का फारसी भाषा में अनुवाद करने वाले लेखक का नाम है। ऑप्शन है बदायूनी, अबुल फजल, दारा शिकोह या फैजी। तो पंचतंत्र का फारसी भाषा में अनुवाद करने वाले लेखक का नाम है ऑप्शन बी अबुल फजल। मुक्ति का साधन भक्ति मार्ग बताने वाले भक्ति आंदोलन के प्रथम संत का नाम था। ऑप्शन है रामानंद, कबीर, निम्बार्काचार्य या रामानुज। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी रामानुज। मुक्ति का साधन भक्ति मार्ग बताने वाले भक्ति आंदोलन के प्रथम संत का नाम था रामानुज। ईस्ट इंडिया कंपनी ने समकक्षता के सिद्धांत पर भारतीय रियासतों के साथ समझौता किया था। इस नीति को क्या कहा गया था? ऑप्शन है सुरक्षा घेरे की नीति, समानता एवं संघर्ष की नीति, समानता एवं पार्थक्य की नीति या संघ की नीति। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए सुरक्षा घेरे की नीति। अगला प्रश्न है, भारत में बाल श्रम नीति के क्रियान्वयन के लिए बाल श्रम उन्मूलन प्राधिकरण कब बनाया गया? ऑप्शन है उन्नीस सौ चौरानवे में, उन्नीस सौ सत्तासी में, उन्नीस सौ अठहत्तर में या उन्नीस सौ चौहत्तर में। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए उन्नीस सौ चौरानवे में। भारत में बाल श्रम नीति के क्रियान्वयन के लिए बाल श्रम उन्मूलन प्राधिकरण उन्नीस सौ चौरानवे में बनाया गया। ईस्वी सन चार सौ तिरपन गुप्त काल में जैन धर्म की धर्म सभा किस स्थान में हुई थी? ऑप्शन है कन्नौज, प्रयाग, अमरावती या वल्लभी में। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी वल्लभी में। सन चार सौ तिरपन गुप्त काल में जैन धर्म की धर्म सभा वल्लभी स्थान में हुई थी। अगला प्रश्न है, सम्राट अशोक के इतिहास जानने का मुख्य स्रोत अभिलेख है। उसके अरमाइक भाषा के कितने अभिलेख प्राप्त हैं? ऑप्शन है पाँच, सात, एक या तीन। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी तीन। राष्ट्रपति की उच्चतम न्यायालय से सलाह करने की शक्ति का उल्लेख संविधान के किस अनुच्छेद में है? ऑप्शन है अनुच्छेद एक सौ चौबीस, अनुच्छेद एक सौ तिरालीस, अनुच्छेद एक सौ चौंतीस या अनुच्छेद एक सौ चौंसठ। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी अनुच्छेद एक सौ तिरालीस में। राष्ट्रपति की उच्चतम न्यायालय से सलाह करने की शक्ति का उल्लेख संविधान के अनुच्छेद एक सौ तिरालीस में है। भारत के संविधान के उद्देश्यों में से एक आर्थिक न्याय का उल्लेख किया गया है। ऑप्शन है प्रस्तावना तथा मौलिक अधिकारों में, प्रस्तावना तथा राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों में, मौलिक अधिकारों तथा राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों में या उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी प्रस्तावना तथा राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों में। भारत के संविधान के उद्देश्यों में से एक आर्थिक न्याय का उल्लेख किया गया है प्रस्तावना तथा राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों में। राज्यसभा के संबंध में निम्नांकित कथनों पर विचार करें। कथन दिया गया है, पहला है राज्यसभा एक निरंतर चलने वाली संस्था है, सही है। दूसरा में लिखा है इसके एक चौथाई सदस्य हर दूसरे वर्ष सेवानिवृत्त होते हैं, तो ये गलत है। इसके एक तिहाई सदस्य हर दूसरे वर्ष सेवानिवृत्त होते हैं। तीसरा में लिखा है राज्यसभा के सदस्यों की पदावधि छह साल की होती है, तो ये भी सही है। तो इस तरह से इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, कथन एक और कथन तीन सही है। राज्यपाल के संबंध में निम्नांकित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन लिखा है वह अपना त्यागपत्र राज्य के मुख्य न्यायाधीश को प्रस्तुत करता है। दूसरा में लिखा है उसकी आयु कम से कम पैंतीस वर्ष की होनी चाहिए। और तीसरा में लिखा है उसकी परिलब्धियां, भत्तों और विशेषाधिकारों का निर्धारण राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है। उपयुक्त में से गलत कथन है, तो इस वाले प्रश्न को व्यापम के फाइनल आंसर में विलोपित किया गया है। अगला प्रश्न है, निम्नांकित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, संविधान के तीसरे भाग में छह मौलिक अधिकारों का उल्लेख किया गया है। और दूसरा कथन में लिखा है, मूल संविधान में मौलिक कर्तव्यों का उल्लेख नहीं किया गया है। तो इस तरह से ये दोनों कथन सही है। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, कथन एक और कथन दो दोनों ही सही है। अगला प्रश्न है, निम्नांकित में से कौन सी समिति केवल निचले सदन की है? ऑप्शन है आश्वासन समिति, प्रत्यायोजित विधान संबंधी समिति, लोक उपक्रम समिति या प्राकलन समिति। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, प्राकलन समिति। प्राकलन समिति केवल निचले सदन की है। ऐसा मूल अधिकार जो विदेशियों को भी प्राप्त है। ऑप्शन है लोक नियोजन के विषय में अवसरों की समानता, अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण, अल्पसंख्यकों को शैक्षणिक संस्थाओं की स्थापना और प्रशासन का अधिकार, या वाक अभिव्यक्ति, शांतिपूर्ण सम्मेलन, निर्बाध विचरण एवं निवास तथा संघ बनाने की स्वतंत्रता। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण। ऐसा मूल अधिकार जो विदेशियों को भी प्राप्त है, इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में संवैधानिक उपचारों के अधिकार का उल्लेख है? ऑप्शन है अनुच्छेद बत्तीस, अनुच्छेद इकतीस, अनुच्छेद तीस या अनुच्छेद चौंतीस में। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, अनुच्छेद बत्तीस में। अनुच्छेद बत्तीस में भारतीय संविधान के संवैधानिक उपचारों के अधिकार का उल्लेख है। निम्नांकित में से कौन सी भू आकृति नदी द्वारा बनाई जाती है? गार्ज, कैनियन, गोखुर झील। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, एक, दो एवं तीन। गार्ज, कैनियन, गोखुर झील, ये तीनों ही भू आकृति नदी द्वारा बनाई जाती है। भारत का सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला राज्य है। ऑप्शन है महाराष्ट्र, बिहार, केरल या उत्तर प्रदेश। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, बिहार। भारत का सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला राज्य है बिहार। ओजोन की परत वायुमंडल में किस स्तर पर पाई जाती है? ऑप्शन है क्षोभमंडल, समताप मंडल, तापमंडल या आयन मंडल। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, समताप मंडल। ओजोन परत समताप मंडल में पाई जाती है। गज किला छत्तीसगढ़ में कहाँ स्थित है? ऑप्शन है जशपुर, बस्तर, रतनपुर या मैनपाट। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, रतनपुर। गज किला रतनपुर में स्थित है। एशिया की सबसे बड़ी इमली मंडी कहाँ है? ऑप्शन है जगदलपुर, सरगुजा, राजनांदगांव या सराईपाली।
इसका सही आंसर है ऑप्शन ए जगदलपुर। एशिया की सबसे बड़ी इमली मंडी जगदलपुर में है। निम्नांकित में से किसे अश्व अक्षांश भी कहते हैं? ऑप्शन है विषुवत रेखीय कम दाब की पेटी, उपोष्णकटिबंधीय उच्च दाब की पेटी, उपध्रुवीय कम दाब की पेटी या ध्रुवीय उच्च वायु दाब की पेटी। तो दिए गए ऑप्शन में अश्व अक्षांश भी कहते हैं। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी उपोष्णकटिबंधीय उच्च दाब की पेटी को। Institute of Economic Studies I E S New Delhi द्वारा प्रतिष्ठित उद्योग रत्न अवार्ड किसे प्रदान किया गया है? ऑप्शन है प्रेम सागर मिश्रा, प्रेम रतन मिश्रा, प्रेम साय मिश्रा या प्रेम सिंह मिश्रा को। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए प्रेम सागर मिश्रा को। सेमरसोत अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? ऑप्शन है बीजापुर, जसपुर, सरगुजा या कवर्धा। तो इस वाले प्रश्न को व्यापम के फाइनल आंसर में विलोपित किया गया है। देखिए एक सौ तीस नंबर के क्वेश्चन को विलोपित किया गया है। अगला प्रश्न है, महारानी वसाटा द्वारा स्थापित सिरपुर के विष्णु मंदिर लक्ष्मण मंदिर की प्रशस्ति रचना किसने की थी? ऑप्शन है कवि नारायण, कवि ईशान, कवि तेज बांधव या कवि रेवाराम। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी कवि ईशान ने। भारत की मुख्य पर्वत श्रेणियों व उनके सबसे ऊंचे शिखर को सुमेलित कीजिए। तो लेफ्ट साइड लिखा है पर्वत श्रेणी का नाम और राइट साइड में लिखा है उसके सबसे ऊंची शिखर को। तो यहाँ अरावली पर्वत का हो जाएगा गुरु शिखर। इसी तरह से नीलगिरी पर्वत की सबसे ऊंची चोटी है डोडाबेटा, सतपुड़ा श्रेणी की सबसे ऊंची चोटी है धूपगढ़ और पश्चिमी घाट की सबसे ऊंची चोटी है अनाईमुड़ी। इस तरह से इसका सही आंसर है ऑप्शन सी। भूमकाल का विद्रोह किस सन में हुआ था? ऑप्शन है उन्नीस सौ, उन्नीस सौ दस, उन्नीस सौ पंद्रह या उन्नीस सौ बीस को। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी सन उन्नीस सौ दस को। भूमकाल विद्रोह सन उन्नीस सौ दस में हुआ था और इस विद्रोह के नेता थे गुंडाधुर। चिंगरा पगार जलप्रपात कहाँ स्थित है? ऑप्शन है बस्तर, रायपुर, गरियाबंद या सिरपुर। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी गरियाबंद। चिंगरा पगार जलप्रपात गरियाबंद में स्थित है। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस साहित्यकार को छत्तीसगढ़ के विद्यासागर की संज्ञा दी जाती है? ऑप्शन है हरि ठाकुर, नंदकिशोर तिवारी, पंडित रामदयाल तिवारी या पंडित लोचन प्रसाद पांडे को। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी पंडित रामदयाल तिवारी को। भारत के कौन कौन से राज्य चीन की सीमा से लगे हुए हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम, हिमाचल प्रदेश।
लेटरेटिक या लेटराइट मिट्टी को स्थानीय भाषा में कहते हैं। ऑप्शन है भाठा, कन्हारी, दोमट या मटासी। तो लेटराइट मिट्टी को स्थानीय भाषा में कहते हैं। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए भाठा मिट्टी। लोकगीत लेजा छत्तीसगढ़ के मुख्यतः कौन से आदिवासी बहुल क्षेत्रों में गाया जाता है? ऑप्शन है सरगुजा, कोरिया, जसपुर या बस्तर। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी बस्तर में। लोकगीत लेजा छत्तीसगढ़ के मुख्यतः बस्तर आदिवासी बहुल क्षेत्रों में गाया जाता है। भारत का पहला परमाणु ऊर्जा संयंत्र है। ऑप्शन है तारापुर, कलपक्कम, रावतभाटा या काकरापार। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए तारापुर। भारत का पहला परमाणु ऊर्जा संयंत्र है तारापुर, जो कि महाराष्ट्र में स्थित है। मोहो असंबद्धता पाई जाती है। ऑप्शन है भूपटल एवं मेंटल के बीच, मेंटल और कोर के बीच, बाह्य एवं आंतरिक कोर के मध्य या वायुमंडल और स्थलमंडल के बीच। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए भूपटल एवं मेंटल के बीच। मोहो असंबद्धता पाई जाती है भूपटल एवं मेंटल के बीच। आपने देखा कि छात्र सामाजिक विज्ञान की कक्षा में पूर्वाग्रह प्रदर्शित करते हैं, आपकी सबसे उपयुक्त प्रतिक्रिया क्या होगी? ऑप्शन है अध्याय को करीब लाएं, सामाजिक वास्तविकता के आयामों पर चर्चा का आयोजन करें, इन टिप्पणियों पर ध्यान न दें या छात्रों को फटकारें। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी सामाजिक वास्तविकता के आयामों पर चर्चा का आयोजन करें। क्या उपयोग करने की अनुशंसा की जाती है जब किसी पाठ्यक्रम के विषय या क्षेत्र में बहुत अधिक जानकारी होती है? ऑप्शन है व्याख्यान विधि, पूछताछ आधारित विधि, सहकारी विधि या असाइनमेंट विधि। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए व्याख्यान विधि। कक्षा प्रबंधन की वह तकनीक जिसमें शिक्षक एक अनियंत्रित छात्र को शेष कक्षा से हटाकर नकारात्मक व्यवहार को दंडित करता है कहलाती है। ऑप्शन है विलुप्त होने की तकनीक, संतृप्ति तकनीक, टाइम आउट तकनीक या शारीरिक दंड। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी टाइम आउट तकनीक। समूह परियोजनाओं का काम क्या विकसित करने में मदद करता है? ऑप्शन है मजबूत इंट्राग्रुप प्रतियोगिता, उपलब्धि की व्यक्तिगत भावना, सहयोग और समस्या समाधान कौशल या उपरोक्त सभी। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। समूह परियोजनाओं का काम मजबूत इंट्राग्रुप प्रतियोगिता, उपलब्धि की व्यक्तिगत भावना और सहयोग और समस्या समाधान कौशल, ये सभी विकसित करने में मदद करता है।
कक्षा में व्यवहारिक शिक्षा के विचार का अर्थ है कि शिक्षा किस पर लागू होनी चाहिए? ऑप्शन है अभ्यास, समाज, अमूर्त ज्ञान या असली दुनिया। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, असली दुनिया। कक्षा में व्यवहारिक शिक्षा के विचार का अर्थ है कि शिक्षा असली दुनिया पर लागू होनी चाहिए। एक शिक्षक को सामाजिक विज्ञान पढ़ाते समय किस पर ध्यान केंद्रित करने का प्रयास करना चाहिए? ऑप्शन है विवरण याद रखने पर ध्यान दे, तथ्यों, मूल्य और पैटर्न पर ध्यान दे, केवल तथ्यों पर ध्यान दे लेकिन मूल्यों पर नहीं, या केवल मूल्यों पर ध्यान दे तथ्यों पर नहीं। तो एक शिक्षक को सामाजिक विज्ञान पढ़ाते समय ध्यान देना चाहिए। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, तथ्यों, मूल्यों और पैटर्न पर ध्यान दे। परियोजना पद्धति किसके व्यवहारिक दर्शन पर आधारित है? ऑप्शन है जॉन डेवी, स्टीवेंसन, किलपैट्रिक या मार्कर। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, किलपैट्रिक। निम्नलिखित में से कौन सी सामाजिक विज्ञान में नई अवधारणा है? ऑप्शन है तथ्यात्मक जानकारी का संचय, सामाजिक रीति रिवाजों का अध्ययन, मानव संबंधों और समाज की बेहतरी का अध्ययन या अंतर्राष्ट्रीय संबंधों का अध्ययन। तो दिए गए ऑप्शन में सामाजिक विज्ञान में नई अवधारणा है। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, मानव संबंधों और समाज की बेहतरी का अध्ययन। छात्रों की गुणवत्ता का मूल्यांकन करने के लिए उपयोग की जाने वाली स्कोरिंग गाइड को कहा जाता है। ऑप्शन है रूब्रिक, चेकलिस्ट, इन्वेंट्री या रेटिंग स्केल। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, रूब्रिक। छात्रों की गुणवत्ता का मूल्यांकन करने के लिए उपयोग की जाने वाली स्कोरिंग गाइड को रूब्रिक कहा जाता है। नया पाठ्यक्रम शुरू किया जाना चाहिए। ऑप्शन है अचानक, लगातार, धीरे धीरे या अपेक्षाकृत। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, धीरे धीरे। नया पाठ्यक्रम धीरे धीरे शुरू किया जाना चाहिए। Thanks for watching. जय हिंद।